तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। आज हम एक्सप्लेन करेंगे कोरियन ड्रामा जिसका नाम है autumn in my heart. Drama की स्टार्टिंग में आपको देखने को मिलता है कि एक बच्चा अपनी फादर की गोद में होता है। उस बच्चे का नाम होता है जुनसू। वो दोनों एक हॉस्पिटल के अंदर एक रूम के बाहर खड़े होते हैं। तो फिर जुनसू के फादर उससे बोल रहे होते हैं कि वो अंदर देखो, वहाँ पर तुम्हारी बेबी सिस्टर है। फिर वो जुनसू को रूम के बाहर ही खड़ा करते हैं और बोल रहे होते हैं कि तुम यहीं पर रुकना, मैं अभी आता हूँ। और ये कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद उस रूम में से एक नर्स बाहर निकलती है और गलती से डोर खुला छोड़ देती है। जुनसू रूम के अंदर अपनी बेबी सिस्टर के पास जाता है और उसके बेड पर एक नेम टैग लगा होता है और वो गलती से उसे उतार लेता है। फिर वो देखता है कि पास ही में एक और बेड होता है जिस पर एक और नेम टैग लगा हुआ होता है। फिर वो उस नेम टैग को भी उतार लेता है और गलती से जो पहला वाला नेम टैग होता है वो वहीं पर गिर जाता है। इस वजह से जुनसू दूसरे वाले टैग को थोड़ा आगे की ओर फेंक देता है। फिर वहाँ पर नर्स पहुँच जाती है और जुनसू से बोल रही होती है कि तुम यहाँ पर नहीं खेल सकते, तुमने ये सब गिरा दिया है। वो नर्स वो दोनों नेम टैग उठाती है और गलती से उन दोनों को एक्सचेंज कर देती है। फिर वो जुनसू को अपने साथ बाहर लेकर चली जाती है। अब कुछ साल बीत गए होते हैं, जुनसू काफी बड़ा हो गया होता है। वो अपने स्कूल के क्लासरूम में पेंटिंग बना रहा होता है। अचानक से तभी उस रूम में एक लड़की आकर रोने लग जाती है। उस लड़की के हाथ में एक लेटर होता है। लेटर को देख के बोल रही होती है कि जुनसू तुम बहुत ही बड़े जर्क हो। तभी वो जुनसू को देख रही थी और चुप हो जाती है और उससे पूछ रही होती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। फिर वो जुनसू के पास जाती है, उससे पूछ रही होती है क्या तुमने ये लेटर फेंका है। जुनसू उस लड़की को सॉरी बोलता है और कह रहा होता है कि मैं इसे फेंकना नहीं चाहता था, लेकिन इस पे किसी सेंटर का नेम नहीं था, इस वजह से मैं तुम्हें रिटर्न नहीं कर सका। ये वो लड़की बोल रही होती है क्या तुम मुझे पसंद नहीं करते हो। फिर उस रूम का डोर ओपन होता है और वहाँ पर एक और लड़की खड़ी होती है, उसके हाथ में कुछ लेटर होते हैं। जुनसू उस लड़की की ओर देखता है और बोल रहा होता है कि मैं किसी और को पसंद करता हूँ। वो लड़की दूसरी लड़की की ओर देखती है, फिर जुनसू को चांटा मारकर वहाँ से चली जाती है। फिर वो दूसरी लड़की अंदर आती है और वो जुनसू को वो लेटर देती है। जुनसू वो लेटर लेता है और अपनी बकेट में फेंक देता है। फेंकने के बाद वो वहाँ से चला जाता है। जुनसू के वहाँ से जाने के बाद उस रूम में दो लड़कियाँ आती है और उससे पूछ रही होती हैं क्या हुआ है, तुम मुझे बताओ। वो लड़की को दिखा रही होती है कि उन दोनों के लेटर उस बकेट में है। वो लड़कियां लेटर निकालने जा रही होती है और बोल रही होती है कि उसने हमारे लेटर ओपन भी नहीं किए हैं। और इधर जो लड़की होती है वो हंसने लग जाती है। और जो लड़की हंस रही होती है उसका नाम होता है युनसू। वो जुनसू की बहन होती है। स्कूल खत्म होने के बाद युनसू भागकर बाहर जाती है और जुनसू से बोल रही होती है कि मैं राइड नहीं कर सकती हूँ बाइक ढंग से। जुनसू से इग्नोर करता है और अपनी बाइसाइकिल लेकर वहां से निकल जाता है। युनसू भी अपनी बाइसाइकिल निकालती है और वो भी जुनसू के पीछे जा रही होती है। आधे रास्ते में आकर जुनसू रुक जाता है, फिर वो अपनी बाइसाइकिल लेकर पैदल चल रहा होता है। युनसू भी उसे फॉलो कर रही होती है और साथ ही में कह रही होती है मुझे पता है कि मैंने ऐसा कुछ किया जिसे कि मेरे भाई को नफरत है, मैं रिग्रेट भी कर रही हूँ, लेकिन ये पूरा मेरा फॉल्ट नहीं है। मैं अपने सीनियर्स को डिसओबे नहीं कर सकती हूँ और अगर मेरा भाई नहीं चाहता कि कोई उसे परेशान ना करे तो फिर उसे जल्द से जल्द गर्लफ्रेंड बना लेनी चाहिए। जुनसू युनसू की ओर देख रहा होता है और मुस्कुराकर कह रहा होता है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया है। ये कहकर वो आगे बढ़ने लग जाता है। फिर युनसू मुस्कुराकर बोल रही होती है कि तुम्हें ये पहले कर देना चाहिए था। फिर वो दोनों साथ में चल रहे होते हैं। युनसू पूछ रही होती है कि वो पर्सन कौन हो जिसे कि तुम पसंद करते हो, तुमने ऐसा बोला था क्लासरूम में। जुनसू कह रहा होता है कि ये सीक्रेट है और तुम इस बारे में मॉम और डैड को मत बताना।
जुनसू कह रही होती है कि ये तो मेरी मर्जी है। तभी जुनसू बोलता है क्यों ना ऐसा करे कि हम दोनों रॉक पेपर सीजर खेलें। जुनसू हाँ कहते हैं। फिर वो दोनों रॉक पेपर सीजर खेलते हैं और युनसू हार जाती है। हारने के बाद उदास होकर बोल रही होती है कि मैं हमेशा हार जाती हूँ और ये कहकर वो आगे बढ़ रही होती है। जुनसू उसकी ओर मुस्कुराकर बोल रहा होता है कि तुम हमेशा से ही रॉक चूज करती हो, इस वजह से तुम हार जाती हो। तभी अचानक से बारिश स्टार्ट हो जाती है और वो दोनों अपनी बाइसाइकिल राइड करने लग जाते हैं। बारिश काफी ज्यादा तेज हो जाती है, इस वजह से वो दोनों एक जगह पर रुक जाते हैं। काफी देर तक वेट करने के बाद बारिश नहीं रुकती है। युनसू कह रही होती है कि मेरी स्कर्ट भी गीली हो गई, जिस वजह से काफी हैवी हो गई है। फिर वो अचानक से खड़ी होती है और अपनी स्कर्ट उतार देती है। ये देखकर जुनसू युनसू के सामने जाकर बोल रहा होता है कि तुम ये सब क्या कर रही हो। जुनसू बोल रही होती है कि यहाँ पर कोई भी नहीं है और वैसे भी अब मैं स्लिप पहनती हूँ। जुनसू पूछ रहा होता है कि तुम ये सब कब से पहनने लगी। युनसू बता रही होती है कि अब मैं बड़ी हो गई हूँ। कुछ देर बाद वो दोनों घर पे पहुंच जाते हैं। युनसू अपनी मॉम के साथ नहा रही होती है और वो उसे बता रही होती है कि जुनसू को किसी पे क्रश है। युनसू की मॉम उससे पूछ रही होती है क्या तुम्हें किसी पर क्रश नहीं है। युनसू कह रही होती है हाँ है। फिर उसकी मॉम पूछ रही होती है कि वो कौन है। युनसू कहती है कि वो मेरा भाई जुनसू है। ये सुनकर उसकी मॉम हंसने लग जाती हैं। इसके बाद वो दोनों एक दूसरे की बैक रब कर रहे होते हैं। युनसू की मॉम बोल रही होती है कि जब तुम कॉलेज जाओगी, जब तुम्हारा बॉयफ्रेंड बनेगा तो फिर तुम्हें उससे पहले मुझे मिलाना पड़ेगा। तभी युनसू अपनी मॉम के कान टच करती है और बोल रही होती है कि आप रिच रहोगी क्योंकि जो आपके ईयर लोब है वो बहुत ज़्यादा फैट हैं। युनसू की मॉम कह रही होती है कि तुम्हारे ग्रैंड मदर के सेम ऐसे थे और तुम्हारे भी होंगे। युनसू बोल रही होती है कि लेकिन मेरे बहुत ज़्यादा थिन है, लगता है कि मैं आपकी डॉटर नहीं हूँ, मैं बिल्कुल भी आपकी तरह नहीं दिखती हूँ। युनसू की मॉम बोल रही होती है कि तुम कैसी बातें कर रही हो, तुम मेरी बेटी हो। नहाने के बाद वो सारे साथ मिलकर डिनर करते हैं। अगली सुबह जुनसू और युनसू साथ में स्कूल जा रहे होते हैं। युनसू अपनी स्पीच प्रिपेयर कर रही होती है क्योंकि आज उसकी क्लास में क्लास प्रेसिडेंट को चुना जाना होता है। जुनसू बोल रहा होता है कि तुम ऐसा सोच रही हो कि तुम इलेक्शन जीत के मुझे शो ऑफ करोगी। युनसू बोल रही होती है कि शायद तुम ऐसा सोच रहे हो कि मैं सीने से हार जाऊं। जुनसू पूछ रहा होता है कि ये कौन है। फिर युनसू से बता रही होती है कि ये मेरी राइवल है। जुनसू कह रहा होता है क्या वो तुम्हें परेशान कर रही है। युनसू मना कर देती है। इसके बाद वो स्कूल पहुंच जाते हैं। जुनसू अपनी क्लासरूम में जा रहा होता है, तभी वहां पर दो लड़कियां आती हैं। वो दोनों लड़कियां जुनसू के पास जाती हैं। उनमें से लड़की बोल रही होती है कि मैंने तुम्हारी पेंटिंग देखी है, मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई है और मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे लिए एक पोएम की पिक्चर पेंट करो ताकि मैं पोएट्री कॉन्टेस्ट के लिए उसे सबमिट कर सकूं। जुनसू कह रहा होता है कि तुम मुझसे पहले कभी नहीं मिली और तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए पेंट करूं, वो मैं ऐसा क्यों करूं, और वैसे ही मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ। ये सुनने के बाद वो लड़की गुस्से में वहां से चली जाती है। दूसरी लड़की बोल रही होती है कि शिने तुम कहाँ पर जा रही हो। ये नाम सुनते ही जुनसू उस लड़की को रोककर पूछ रहा होता है क्या उस लड़की का नाम चॉय शिने है। वो लड़की हाँ कहती है और वहां से चली जाती है। कुछ देर बाद युनसू की क्लास स्टार्ट हो जाती है तो फिर वहां पर टीचर वोटिंग ले रही होती है क्लास प्रेसिडेंट के लिए। वोटिंग करने के बाद युनसू को 29 वोट मिलते हैं और शिने को 16 वोट मिलते हैं। इस वजह से युनसू को क्लास प्रेसिडेंट और शिने को वाइस प्रेसिडेंट बना दिया जाता है। फिर टीचर बता रही होती है कि हमारी क्लास मिड टर्म में फर्स्ट आई है और साथ ही में जो शिने है वो हमारी क्लास में नंबर वन है और सबको पता है ना कि अगले महीने हमारे स्कूल में एक पोएम एग्जीबिशन है। स्टूडेंट हाँ कहते हैं। टीचर बोल रही होती है कि जो लिटरेचर के टीचर हैं उन्होंने दो स्टूडेंट को रिकमेंड किया है, एक है युनसे और दूसरी है शिने।
और मेरा ओपिनियन है कि युनसू को करना चाहिए। ये सुनते ही शिने उदास हो जाती है। फिर टीचर बोल रही होती है कि शिने ने पहले फर्स्ट सेमेस्टर में एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट किया था और वैसे भी युनसू अपने ब्रदर की हेल्प ले सकती है। थोड़ी देर में क्लास खत्म हो जाती है और वो सारे स्टूडेंट अपनी स्पोर्ट्स क्लास के लिए रेडी हो रहे होते हैं। युनसू अपने फ्रेंड को स्ट्रिप दिखा रही होती है और वो सारे खुश हो रहे होते हैं उसे देखकर। तभी शिने की फ्रेंड युनसू को टीज कर रही होती है और बोल रही होती है कि शिने हमारी क्लास में टॉपर है, तो फिर उसे क्लास प्रेसिडेंट क्यों नहीं बनाया गया। तभी युनसू की फ्रेंड बोल रही होती है कि युनसू ने ये इलेक्शन फेयर तरीके से जीता है। शिने की फ्रेंड बोल रही होती है क्या तुम इसकी मेड हो, तुम इससे दूर रहो। युनसू की फ्रेंड को गुस्सा आ जाता है। शिने की फ्रेंड बोल रही होती है कि युनसू का ब्रदर एक प्रिंस की तरह है और इसी वजह से वो पोएम एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट कर रही है। तुम बहुत लकी हो। युनसू कह रही होती है कि हाँ मैं लकी हूँ, अगर मेरा ब्रदर प्रिंस है तो फिर मैं भी एक प्रिंसेस हूँ। युनसू की फ्रेंड भी उसका साथ देने लग जाती है। फिर युनसू शिने के पास जाती है और बोल रही होती है कि चलो हम दोनों साथ में काम करेंगे, अगर तुम्हें कुछ भी कहना हो तो फिर तुम मुझसे कह सकती हो। शिने कुछ भी नहीं बोलती और अपना मुंह फेर लेती है। फिर वो सारे अपनी स्पोर्ट क्लास में जाते हैं और शिने क्लासरूम में अकेली बैठकर रो रही होती है। कुछ देर बाद वो सारे अपनी क्लास में वापस आते हैं तो फिर युनसू देख रही होती है कि उसके डेस्क पर उसकी स्लिप नहीं रखी होती है। तभी युनसू की फ्रेंड आती है उसे बता रही होती है कि तुम्हारी स्लिप बाहर एक पेड़ पर टंगी हुई है। ये सुनते ही युनसू भागकर ग्राउंड की ओर जाती है और वो देखती है कि एक पेड़ पर उसकी स्ट्रिप टंगी हुई होती है और वहां पर बहुत सारे बच्चे उसको देख रहे होते हैं। युनसू की फ्रेंड बोल रही होती है कि ये सब शिने ने किया है, मैं जाकर टीचर को बताती हूँ। युनसू उसे रोक देती है। फिर वो पेड़ पर चढ़ जाती है। पेड़ पर चढ़ते हुए जुनसू युनसू को देख लेता है और वो भी नीचे भाग कर जाता है। किसी तरीके से युनसू अपनी वो स्ट्रिप निकाल लेती है और सारे स्टूडेंट उसके लिए तालियां बजा रहे होते हैं। स्कूल खत्म होने के बाद युनसू और उसकी फ्रेंड जुनसू के साथ में जा रहे होते हैं। तो फिर युनसू जुनसू से बोल रही होती है क्या तुम मुझ पर गुस्सा हो। जुनसू पूछ रहा होता है कि ये सब किसने किया है। युनसू कह रही होती है मुझे नहीं पता। तभी उसकी फ्रेंड बोलती है कि ये सब शिने ने किया है और वो काफ़ी टाइम से युनसू को परेशान भी कर रही है। स्कूल के बाहर पहुंचते जुनसू देखता है कि शिने अपनी फ्रेंड के साथ एक जगह पर खड़ी होती है और बातें कर रही होती है। फिर वो अपनी बाइसाइकिल राइड करता है और तेजी से शिने की ओर जा रहा होता है। युनसू भी अपनी बाइसाइकिल लेकर जुनसू का पीछा कर रही होती है। तभी अचानक से उसकी एक टेम्पो से टक्कर हो जाती है। जुनसू भागकर युनसू के पास जाता है और देखता है कि वो बेहोश हो गई होती है। फिर उसे हॉस्पिटल एडमिट करवाया जाता है। हॉस्पिटल में पहुंचकर युनसू को इमरजेंसी वार्ड में ले आया जाता है। फिर वहां पर उसके पेरेंट्स पहुंच जाते हैं और जुनसू से पूछ रहे होते हैं कि उसे क्या हुआ है। जुनसू रोते हुए बोल रहा होता है कि ये सब मेरी गलती है क्योंकि मैंने उसे पीछे छोड़ दिया था। उसे काफ़ी ज़्यादा चोट लगी है। तभी उसकी मॉम उसे हग कर लेती है। फिर उसके पेरेंट डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर उन्हें बता रहा होता है कि चिंता की कोई बात नहीं, सिर्फ सर्जरी की जरूरत है और साथ ही में उसे ब्लड की भी जरूरत पड़ेगी। युनसू की मॉम कह रही होती है कि मैं उसे ब्लड दे दूंगी। डॉक्टर पूछ रहे होते हैं कि किसका टाइप बी का ब्लड है। ये सुनकर वो दोनों हैरान हो जाते हैं। युनसू के फादर बोल रहे होते हैं कि हम दोनों का ब्लड टाइप ओ है तो फिर उसका भी ओ ही होगा। डॉक्टर कह रहा होता है कि यहाँ आपको गलती तो नहीं हुई है क्योंकि उसका ब्लड टाइप तो बी है, चलो क्यों ना ब्लड टेस्ट ले लिया जाए। फिर युनसू के मॉम और डैड ब्लड टेस्ट करवाते हैं। कुछ ही देर में ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट आती है और उन दोनों का जो ब्लड होता है वो होता है ओ टाइप। युनसू के फादर कह रहे होते हैं कि हम दोनों का ब्लड टाइप ओ है तो फिर हमारी बेटी का बी नहीं हो सकता है। डॉक्टर कह रहा होता है कि ये इम्पॉसिबल है।
आपकी बेटी का ब्लड टाइप बी है। ये सुनते ही युनसू की मॉम परेशान हो जाती है। फिर वो दोनों रूम से बाहर चले जाते हैं। बाहर जुनसू होता है और अपने पेरेंट्स से पूछ रहा होता है क्या कुछ हुआ है अंदर। जुनसू के फादर बोल रहे होते हैं कि तुम चिंता मत करो, सब कुछ ठीक है। इसके बाद युनसू की सर्जरी की जाती है और उनके पेरेंट्स हॉस्पिटल से बाहर चले जाते हैं। जुनसू के मॉम और डैड साथ में जा रहे होते हैं, तभी उसके फादर कार रोकते हैं और बोल रहे होते हैं कि हमें बात करनी चाहिए। जुनसू की मॉम कह रही होती है कि मुझे युनसू के पास में होना चाहिए जब उसे होश आएगा तो, और मैं किसी बारे में बात नहीं करना चाहती हूँ, वैसे भी कोई टॉपिक नहीं है बात करने का। जुनसू के फादर बोल रहे होते हैं कि युनसू का ब्लड टाइप हमसे मैच नहीं करता है। जुनसू की मॉम बोल रही होती है कि इससे क्या फर्क पड़ता है। फिर उसके फादर कह रहे होते हैं कि शायद वो हमारी डॉटर नहीं है। इधर हॉस्पिटल में सर्जरी होने के बाद युनसू अपने वार्ड में होती है। फिर जुनसू वहां पर आता है और बोल रहा होता है कि मुझे माफ कर दो, ये सब मेरी गलती है। तभी युनसू मुस्कुराते हुए उठती है और बोल रही होती है क्या तुम मुझसे ऐसे ही माफी मांगते रहोगे जब तक कि मैं उठती नहीं हूँ। जुनसू मुस्कुराने लग जाता है। फिर युनसू बोल रही होती है कि मॉम और डैड काफी शौक में होंगे, वो कहाँ पर हैं अभी। जुनसू बता रहा होता है कि मॉम और डैड तुम्हारे कपड़े लेने के लिए गए हैं, वो कल सुबह यहाँ पर आएंगे। युनसू पूछ रही होती है क्या तुम भी शौक में थे। जुनसू मना कर देता है। जुनसू कह रही होती है कि तुम बहुत ज्यादा मेन हो। फिर जुनसू से बता रहा होता है कि मेरे दिल की धड़कन रुक गई थी। ये सुनकर युनसू मुस्कुराते हुए लेट जाती है। जुनसू के मॉम और डैड घर पे पहुंच गए होते हैं तो फिर उसके फादर उसकी मॉम से बोल रहे होते हैं मैं काफी टाइम से इस बारे में सोच रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी डॉटर हॉस्पिटल में एक्सचेंज हो गई हो। जुनसू की मॉम कह रही होती है कि युनसू मेरी ही बेटी है और मुझे नहीं पता कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो, मैं ये बातें नहीं सुनना चाहती हूँ। जुनसू के फादर कुछ भी नहीं बोलते। अगली सुबह वो उस हॉस्पिटल में जाते हैं जहाँ पर युनसू का जन्म हुआ होता है। फिर वो डॉक्टर को युनसू की डेट ऑफ बर्थ बताकर पूछ रहे होते हैं उस दिन के बारे में। डॉक्टर बता रहा होता है कि उस दिन दो बच्चों का जन्म हुआ था, उनकी मदर का नाम था क्यूंग हा और सुन इम।
क्यूंग हा का ब्लड टाइप था ओ और सुन इम का ब्लड टाइप था बी। अगर आपकी बेटी का ब्लड टाइप बी है तो फिर जब उनका सैंपल लिया गया होगा तो फिर गलती से वो दोनों स्विच हो गई होगी। ये सुनते ही जुनसू के फादर गुस्से में आते हैं और वो डॉक्टर का कॉलर पकड़ लेते हैं। डॉक्टर किसी तरीके से उन्हें शांत कराता है और वहां से भेज देता है। इधर स्कूल के बाद जुनसू शिने से मिल रहा होता है और उससे बोल रहा होता है क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे लिए पोएम इलस्ट्रेट करूं? शिने कह रही होती है क्या ऐसा युनसू ने कहा है तुम्हें करने को? जुनसू बोल रहा होता है कि तुम युनसू को परेशान करना बंद कर दो, अगर तुमने दोबारा ऐसा किया तो फिर मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगा। शिने बोल रही होती है कि ना तो मुझे थ्रेटन करने के बजाय अच्छे तरीके से पूछो, अगर तुम शायद अपने नीज पर आ जाओ तो फिर शायद मैं कंसिडर करूं ये बात। जुनसू नील डाउन हो जाता है बोल रहा होता है कि अब से तुम युनसू को परेशान मत करना। शिने कुछ भी नहीं बोलती और वहां से भाग जाती है। जुनसू भी खड़ा होता है और वो वहां से जा रहा होता है। तभी वो देखता है कि उसके मॉम और डैड वहां से कहीं जा रहे होते हैं कार में। जुनसू के मॉम और डैड एक एड्रेस ढूंढ रहे होते हैं। फिर वो एक मार्केट में जाते हैं उसे ढूंढते हुए। वहां पर पहुंचकर उन्हें वो एड्रेस वाला घर मिल जाता है। तभी वो देखते हैं कि उस घर में से एक लेडी बाहर आती है और वो एक पर्सन से लड़ रही होती है। उस पर्सन को भगाने के बाद वो लेडी अंदर चली जाती है।
जुनसू के फादर भी अंदर की ओर जा रहे होते हैं लेकिन उसकी मॉम वहीं पर रुकी हुई होती है। फिर जुनसू के फादर उसका हाथ पकड़ते हैं, उसे अंदर की ओर लेकर जाते हैं। अंदर पहुंचते वो देखते हैं कि वो एक छोटा सा रेस्टोरेंट होता है, उसके अंदर एक छोटा सा घर होता है। वो लेडी बाहर आती है और बोल रही होती है कि आपको क्या चाहिए, हमारे पास सिर्फ अभी स्टू है। जुनसू के फादर बोल रहे होते हैं कि हम आपकी बेटी के बारे में बात करने के लिए आए हैं। वो लेडी शिने की मॉम होती है। तो फिर शिने की मॉम बोल रही होती है क्या आप उसके टीचर, उसने कोई गड़बड़ की है अभी। जुनसू के फादर बोल रहे होते हैं क्या आपकी बेटी का बर्थडे अक्टूबर की फोर्थ तारीख को आता है और आपकी बेटी का जन्म करम हॉस्पिटल में हुआ था।
शिने की मॉम बोल रही होती है कि आप दोनों हो कौन? जुनसू के फादर बोल रहे होते हैं कि हम आपकी बेटी को देख सकते हैं। तभी जुनसू की मॉम खड़ी होती है और बोल रही होती है कि मैं उसे नहीं देखना चाहती हूँ। जुनसू के फादर उसकी मॉम को रोकते हैं बोल रहे होते हैं कि तुम्हें यहीं पर बैठना होगा। तभी शिने की मॉम बोल रही होती है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। तभी जुनसू के फादर शिने की मॉम को बता देते हैं कि हमारी डॉटर स्विच हो गई है, जिस दिन दोनों का जन्म हुआ था हॉस्पिटल में। वहीं बाहर जुनसू भी खड़ा होता है और वो ये सारी बातें सुन लेता है। ये सुनने के बाद वो वहाँ से चला जाता है। रात को युनसू की मॉम उससे मिलने के लिए हॉस्पिटल जाती है और वहाँ पर उसे हक कर बोल रही होती है कि मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगी, मैं तुम्हें हाई स्कूल जाते हुए देखूंगी और साथ ही में जब तुम्हारी एक अच्छे लड़के से शादी होगी वो भी मैं देखूंगी। तुम्हारी शादी के लिए मैं वेडिंग ड्रेस भी डिसाइड करूंगी। युनसू बोल रही होती है कि अब कैसी बातें कर रही हो। तभी युनसू की मॉम कहती है क्यों ना हम दोनों चाइनीज नूडल ऑर्डर करें यहाँ पर। वो उसकी बात मान जाती है। नूडल्स खाने के बाद युनसू की मॉम वापस घर लौट जाती है और बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। जुनसू के फादर उसकी मॉम के पास आते हैं और बोल रहे होते हैं कि वो जगह बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, मुझे माफ़ कर दो, लेकिन जब मैं सोचता हूँ कि वो बेबी जब से वहाँ पर रह रहा है। जुनसू की मॉम बोल रही होती है कि तुम इस बारे में बात मत करो, क्यों ना हम ऐसा करें कि हम प्रोफेसर एक्सचेंज प्रोग्राम में यहाँ से चले जाएं, यहाँ पर सब कुछ छोड़कर हम अमेरिका चले जाते हैं। वहीं पर जुनसू भी खड़ा होता है और उनकी बातें सुनने के बाद वो भी वहाँ से चला जाता है। फिर वो हॉस्पिटल पहुँचता है युनसू से मिलने के लिए। जुनसू युनसू के पास जाकर बैठ जाता है और बोल रहा होता है कि मैं तुम्हें सीक्रेट बताने वाला हूँ कि मैं किसे पसंद करता हूँ। जिस लड़की को मैं पसंद करता हूँ वो थोड़ी सी क्लमजी और काफ़ी ज़िद्दी है। वो बहुत ज़्यादा खाना भी खाती है और उतनी प्रिटी भी नहीं है। उसके बाल काफ़ी लंबे हैं और उसकी आंखें बिल्कुल तुम्हारी तरह हैं। वो काफ़ी स्टूपिड है और मैं उसे काफ़ी टाइम से परेशान भी कर रहा हूँ। वो तो अपनी बाइसाइकिल भी ढंग से राइड नहीं कर सकती है। ये सब सुनते ही युनसू गुस्से में बोल रही होती है कि ये तो मैं हूँ, क्या तुम मुझे टीज कर रहे हो? जुनसू बोल रहा होता है कि अगर हम दोनों सिबलिंग नहीं होते तो फिर तुम्हें क्या लगता है कि हम दोनों मिल पाते? युनसू मुस्कुराकर बोल रही होती है कि हाँ मिल पाते, हमारी डेस्टिनी में लिखा है मिलना। जुनसू बोल रहा होता है कि ठीक है चलो हम दोनों रॉक पेपर सीजर खेलते हैं, अगर तुम जीती तो फिर डेस्टिनी, अगर मैं जीता तो फिर डेस्टिनी नहीं है। फिर वो दोनों रॉक पेपर सीजर खेलते हैं और युनसू जीत जाती है। जुनसू जानबूझकर हार जाता है। युनसू ने दोबारा रॉक प्ले किया होता है और वो खुश होकर बोल रही होती है कि मैंने कहा था कि हम दोनों की डेस्टिनी में लिखा है मिलना। जुनसू कुछ भी नहीं बोलता और वो उदास होकर उसकी ओर देख रहा होता है। कुछ हफ्ते बीतने के बाद जुनसू डिस्चार्ज हो जाती है। अब उनके स्कूल में पोएम का एग्जीबिशन होता है। जुनसू के मॉम और डैड स्कूल में एग्जीबिशन के लिए आए होते हैं। तो फिर जो उसकी मॉम होती है उसके डैड से बोल रही होती है कि हमें टीचर को बता देना चाहिए कि हम अगले महीने यूएस जा रहे हैं। जुनसू के फादर बोल रहे होते हैं क्या तुम मुझसे मिलना भी नहीं चाहती हो एक बार? अगर मैंने उसे देख लिया तो फिर मैं शायद टर्न अवे ना कर पाऊँ वहाँ से। जुनसू की मॉम कुछ भी नहीं बोलती है। फिर वो दोनों युनसू की टीचर से मिल रहे होते हैं। युनसू की टीचर उसके पेरेंट्स को पेंटिंग के बारे में बता रही होती है।
उन्हें बताने के बाद वो वहाँ से चली जाती है। तो फिर युनसू की मॉम देख रही होती है पेंटिंग और पूछ रही होती है कि इस पे नाम किसका लिखा है ये शिने। जुनसू बोल रहा होता है कि आपको जानने की जरूरत नहीं है। जुनसू कह रही होती है कि मैंने आपको बताया था कि वो मेरी क्लास की हेड है। तभी युनसू की मॉम वहाँ पर आसपास देख रही होती है और उन्हें वहाँ पर शिने की मॉम दिखाई दे जाती है। शिने अपनी मॉम को देखकर उनके पास जाती है बोल रही होती है कि आप यहाँ पर क्या कर रही हो।
जुनसू और उसके पेरेंट्स जैसे शिने को देखते हैं तो फिर वो बहुत ज़्यादा शॉक में आ जाते हैं।
शिने की मॉम भी उनको देख लेती है और वो सारे दूसरे की ओर देख रहे होते हैं। तो दोस्तों यहीं पर खत्म होता है ये एपिसोड।